तो हेलो मेरे बाई जैसा कि तुम में पता होगा कि 2022 बालीवूट के लिए कुछ खास अच्छा था नहीं बालीवूट के आने वाली ज्यादेतर मुवी फ्लॉप रही है और वही पर बात करें साउथ इंडिया फिल्मों और पैन इंडिया फिल्मों के बारे में तो वह काफी ज्यादा तहल का मचाई थी सिलीमा घरों में और वर्डवाइड लगवाग अच्छा का सा कलेक्शन भी कर रही थी इंडिया फिल्मों की बात करें तो केजी एप टेटर टू जिसने वर्डवाइड लगवाग 1278 करोड रूपय का माया और आर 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 जो तेल्गू की फिलि सिलीमा घरों में तो नमबर एक पर है वीजय थालापती सर की निव मूवी वार इसू जो 23 जनवरी 2023 को सिलीमा घरों में दस्तक देगी और वीजय सर के अलावा इस मूवी में रसिम का मंधाना भी है वामसी पैदी पल्ली दौर निदे से इस मूवी का बज़ेट लगवाग थे लेकिन इसका पार्ट टू जाटाइस अपरेल 2023 को सिलीमा घरों में रिलेज होगी पार्ट वन का बज़ेट लगवग 200 करोड था एंड पार्ट तू का बज़ेट भी लगवग 200 करोड और प्रसनली भाई वोलू तुम्हें पार्ट टू का बेट काफी बेसबरी से कर रह लेगी तो भाई इस फिल्म के मैं एक्टर होने वाले है कमल हसन प्रिया बाउनी और काजल अग्रवाल एंड इस मुवी का बज़ेट लगवग 1200 करोड के आसपास है और लिस्ट के चौते नबर की मुवी है जेलर जो 14 अपरेल 2023 को सिलेमा गरों में रिलेज होगी एंड इसक सबसे बड़ी मुवी होने वाली है तुनी वू आई नो गाइस मुझे नाम में थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है बट इसके डिरेक्टर है एच वी नो हो तो मेरे भाई इस मुवी का बज़ट भी 100 करोड के आसपास है एडे मुवी तुम्हें 12 जनरोजी को सिलेमा गरों में देखने को मिलने वाली है वेल गाइस अगर तुम्हें मेरी वीडियो जरा से भी इंफॉमेटिव लगी हो ना तो भाई चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है लाइक करना तो बिलकुल मत बोलना